हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है, आज हम सीखने वाले हैं html में फॉर्म Element के अंदर label. Label क्या होते हैं इसको हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हमने देख लिया कि input, input Element को किस प्रकार से हम क्रिएट करते हैं अपने फॉर्म Element के अंदर। अब हम देखते हैं कि label को किस प्रकार से क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि label क्या होता है। जैसे हम input Element का यूज करते थे तो कुछ इस प्रकार से हम क्रिएट करते थे। यहाँ पर कुछ जैसे मुझे यूजर नेम लेना है तो यहाँ पर हम ऐसे यूजर नेम लिख देते थे। ये हमें क्या होता था, ये डेटा हमें प्रिंट में मिल जाता था। उसके बाद input के अंदर हम क्या करते थे, अपने डेटा को input ले लेते थे, जिस भी टाइप का डेटा हमें input लेना होता था। तो इसके लिए हम क्या करते थे, यहाँ पर input एक सिंगल Element होता है तो input लेते थे। उसके बाद यहाँ पर हम टाइप दे देते थे, टाइप इक्वल हमने जैसे यहाँ पर क्या दे दिया, टेक्स्ट दे दिया, तो टेक्स्ट टाइप का डेटा हमें क्या हो जाएगा, input में मिल जाएगा। और प्लेस होल्डर का यूज करते थे यहाँ पर, तो प्लेस होल्डर और यहाँ पर जो भी डेटा हम देते थे, इसकी जो भी वैल्यू देते थे वो हमें शो होती थी। मान लीजिए हमने यूजर नेम दे दिया तो ये हमें बॉक्स के अंदर क्या होती थी, डिस्प्ले होती थी, जो कि एक रैंडम टेक्स्ट होता था। जैसे हम इसमें कुछ भी लिखना स्टार्ट करते थे वैसे ये टेक्स्ट क्या हो जाता था, इरेज हो जाता था। लेकिन यहाँ पर जो यूजर नेम दिया गया है इससे क्या होता था, ये अलग से टेक्स्ट हमने लिखा है, ये input का पार्ट नहीं है, इसको मैंने अलग से लिख रखा है, लेकिन आपको देखने में ऐसा लगता है कि ये input का ही पार्ट है। बट अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो हमारे बॉक्स के ऊपर कर्सर शो नहीं करता है, उस पर डिस्प्ले नहीं करता है, कुछ भी नहीं होता है। लेकिन जब बॉक्स के अंदर आप क्लिक करते हैं तो हमारा कर्सर क्या होता है, शो करने लगता है। लेकिन यूजर नेम के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो कुछ भी नहीं होता है। लेकिन हमें क्या करना है, जो label होता है इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, input Element और इस टेक्स्ट वाले Element को क्या कर देते हैं, आपस में जोड़ देते हैं। फिर चाहे आप इस टेक्स्ट Element पर क्लिक करें या फिर इस input बॉक्स पर क्लिक करें, आपका कर्सर क्या होता है, डायरेक्टली जहां पर आपको जिस बॉक्स के अंदर राइट करना होता है वहां पर ब्लिंक करने लगता है। तो इसको हम सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम देखते हैं कि label क्या होता है। Label का काम यही होता है। अब इसको हम आपको करके दिखाते हैं। तो label element represents a caption for an item in a user interface. जो label होता है, label ऐसे Element होते हैं html के अंदर जिनका काम होता है एक कैप्शन को दिखाना। यानी कि जिस प्रकार से आपने पढ़ा था कि टाइटल कैसे हम देते हैं, एक टाइटल उसके बारे में बताता है कि एक्चुअल में इसके अंदर काम क्या होने वाला है, सेम वैसे ही हमारा क्या होता है, कैप्शन होता है। कैप्शन ये रिप्रेजेंट करता है कि एक्चुअली में इसके अंदर आपको कौन सा डेटा फिल करना है। जैसे यूजर नेम लेना है तो आपने कैप्शन दे रखा है यूजर नेम का, तो यूजर जैसे ही जो होगा वो देखते ही पहचान जाएगा कि क्या कैप्शन हमें इसके अंदर फिल करना है, क्या आइटम होने वाला है। तो इस प्रकार से जो हमारा label होता है वो क्या होता है, label किसको रिप्रेजेंट करता है, elements represent a caption for an item, यानी कि जो हमारा आइटम होने वाला होता है उसको रिप्रेजेंट करता है। किसके लिए, यूजर इंटरफेस के लिए, ताकि यूजर डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सके। अब देखते हैं label को क्रिएट करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है। Label Tag का हमें यूज करना पड़ता है, जो कि क्या होता है, पेयर में टैग होता है। ये स्टार्टिंग टैग होता है जिसको आप बिगनिंग बोलते हैं, और ये एंडिंग होता है।
उसके बाद यहाँ पर अब हम देखते हैं कि label को किस प्रकार से क्रिएट करते हैं। तो label क्रिएट करने के लिए हम क्या करेंगे, जो हम input Element बना रहे थे ये तो सेम रहेगा, इसके अंदर का प्रोसेस सेम रहेगा, लेकिन जो आप इसके अलग से टेक्स्ट लिख रहे थे, जैसे यूजर नेम लिख रहे थे, इसको हमें क्या करना होगा, label Tag के अंदर डाल देना होगा। Label Element के अंदर इस प्रकार से डाल देंगे, उसके बाद label को क्लोज कर देंगे। यानी जो हमारा input वाला पार्ट था उस पूरे को हम label Tag के अंदर डालने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, क्रिएट करते हैं। आ जाते हैं अपने कोड एडिटर पर और यहाँ से मैंने बॉयलर प्लेट कोड को जनरेट कर लिया। उसके बाद बॉडी के अंदर सबसे पहले हमें क्या चाहिए, form चाहिए। तो form को हम क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या लिखना होता है, क्योंकि form के अंदर ही हम इसको सीख रहे हैं। form को हमने क्रिएट किया। अब form के अंदर हम एक एक्शन देते हैं। एक्शन हमने दे दिया। एक्शन क्या दे दिया मैंने, यहाँ से मैंने एक्शन जो दे दिया, एक्शन डॉट HTML मैंने ऐसे दे दिया, या फिर सिंपल सा हम एक्शन ही दे सकते हैं। यहाँ पर एक्शन नेम मैंने दे दिया, इसको एक रैंडम वैल्यू दे रखी है मैंने यहाँ से। उसके बाद मैंने क्या कर लिया, form जैसे ही मैंने क्रिएट किया। अब form के अंदर हम क्या करते थे, सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं input. Input क्रिएट करते थे और इस input टैग के अंदर सबसे पहले हम टाइप लेते थे, किस टाइप की वैल्यू हमें चाहिए। मान लीजिए मुझे टेक्स्ट टाइप की वैल्यू चाहिए तो मैंने यहाँ से टेक्स्ट ले लिया। उसके बाद टेक्स्ट टाइप की वैल्यू चाहिए। अब यहाँ से एक हम प्लेस होल्डर यूज करते थे, जो कि क्या होता था, एक रैंडम टेक्स्ट डिस्प्ले होता था हमारे बॉक्स के अंदर। इसका नेम मैंने दे दिया यूजर नेम, यूजर नेम दे दिया, यानी कि यहाँ से मैंने enter user name, enter user name मैंने यहाँ से क्या दे दिया, एक प्लेस होल्डर दे दिया। और इसके पहले मैं कोई भी टेक्स्ट लिख देती थी तो वो डिस्प्ले होता था, तो मैंने यहाँ से क्या लिख दिया, यूजर नेम। लेकिन ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं, यानी कि input जो Element है ये अलग है और जो मैंने यहाँ पर टेक्स्ट लिख रखा है ये अलग है। इसको सेव करके मैं सबसे पहले आपको इसका आउटपुट दिखाती हूँ। तो यहाँ से मैंने जैसे ही रिफ्रेश किया, यूजर नेम हमें शो रहा है, उसके बाद इंटर यूजर नेम, यानी कि यहाँ पर इस टेक्स्ट के ऊपर मैं क्लिक कर रही हूँ तो हमें कुछ भी शो नहीं हो रहा है, यानी कि कोई भी काम नहीं हो रहा है। लेकिन जैसे मैंने बॉक्स के अंदर क्लिक किया वैसे ही यहाँ पर क्या हो रहा है, हम डेटा को input कर सकते हैं। लेकिन मैं चाहती हूँ कि चाहे मैं टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँ या फिर अपने बॉक्स के अंदर क्लिक करूं, दोनों में से कहीं पर भी क्लिक करती हूं तो हमारा जो कर्सर है वो डायरेक्टली बॉक्स के अंदर आ जाना चाहिए। बॉक्स पे क्लिक करेंगे तब तो आएगा ही, लेकिन टेक्स्ट पर भी क्लिक करूं तो इसके अंदर आ जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो यूजर नेम है, जो टेक्स्ट मैंने लिख रखा है, ये इसका पार्ट नहीं है, यानी कि ये input Element का पार्ट नहीं है। तो इन दोनों को आपस में कनेक्शन बनाने के लिए यानी ऐड करने के लिए हम किसका यूज कर लेते हैं, label का यूज कर लेते हैं। तो कुछ भी नहीं करना है हमें, यहाँ से हमें क्या कर देना है, Label Element का यूज करना है। तो मैंने Label Element को लिया और इसके अंदर ही, और यहाँ से इसका जो क्लोजिंग टैग है इसको हम यहाँ से हटाते हैं और कहाँ पर कर देते हैं, इसके जस्ट बाद input Element के बाद और इसको हम फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर लेते हैं। यानी कि अब यहाँ से आप देख सकते हैं form के अंदर label है, label के अंदर हमने जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ है ये आ रहा है और यहाँ से ये, अब ये सारा डेटा एक सिंगल लाइन के अंदर हो, हो चुका है, यानी कि ये आपस में इनका कनेक्शन हो चुका है। अगर आप यूजर नेम पर क्लिक करेंगे फिर भी आपका जो कर्सर होगा वो बॉक्स के अंदर ब्लिंक करेगा। जैसे मैंने पेज को रिफ्रेश किया, अब अगर आप देखें जैसे मैं यहाँ पर क्लिक कर रही हूँ वैसे क्या हमारा जो बॉक्स है उसके अंदर हमारा कर्सर हाईलाइट हो रहा है, यानी कि आप इसके अंदर अब टाइप कर सकते हैं। लेकिन इसके पहले क्या हो रहा था कि अगर आप इस पर टेक्स्ट पर क्लिक करते थे तो हमारा कर्सर इस बॉक्स के अंदर नहीं जाता था, कुछ भी नहीं होता था। अब चाहे आप बॉक्स के अंदर क्लिक करें या फिर इस टेक्स्ट के अंदर, टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करें, आपका कर्सर कहाँ पर जाएगा, आपके बॉक्स के अंदर ही जाएगा। तो इस प्रकार से जो हमारा label होता है इसका हम यूज करते हैं। इस प्रकार से आप और भी बना सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ से label बनाया हुआ है। इस प्रकार से अगर आप चाहें तो यहाँ पर पासवर्ड के लिए भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ से पासवर्ड दे दिया, पासवर्ड। उसके बाद मैंने यहाँ से input Element को यूज़ किया। input Element के अंदर हम क्या लेने वाले हैं, पासवर्ड। तो मैंने टाइप जो दे दिया वो क्या दे दिया है, यहाँ से पासवर्ड दे दिया, पासवर्ड टाइप दे दिया। और उसके बाद प्लेस होल्डर, प्लेस होल्डर मैंने क्या यूज़ किया हुआ है, यहाँ से इंटर पासवर्ड हम यहाँ पर दे देते हैं। तो इंटर पासवर्ड मैंने यहाँ से दे दिया। अब इसके बाद मैं क्या करने वाली हूँ, इसको सेव करने वाली हूँ। अब जैसे ही पेज को रिफ्रेश करते हैं तो ये भी हमें डिस्प्ले हो रहा है। नेक्स्ट लाइन करने के लिए हम बी आर टैग का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ से मैंने किसका यूज़ कर लिया, बी आर टैग का, लाइन ब्रेक करने के लिए। और इसको हम सेव करते हैं। अब नेक्स्ट लाइन पर हमारा डेटा आ जाएगा। रिफ्रेश किया हमने। अब चाहे मैं यूजर नेम पर क्लिक करूं इस वाले पे या फिर पासवर्ड पे क्लिक करूं, हमारा कर्सर जो है वो डायरेक्टली बॉक्स के अंदर जाएगा। जैसे मैंने इस पे क्लिक किया, अभी भी इस पर कुछ नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर, यहाँ से हमें क्या पता चलता है कि जितने भी आपको input Element को रखना होगा तो उतने टाइम्स आपको क्या क्रिएट करना होगा, label को क्रिएट करना होगा। तो इसको हम देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ से मैंने label दिया है। अब इसके लिए हमें क्या करना होगा, जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करती हूँ तो वहाँ पर आ जाता है, लेकिन पासवर्ड के लिए अभी हमारा label क्या नहीं हुआ है, यहाँ पर क्रिएट नहीं हुआ है। तो इसके लिए हम क्या करने वाले हैं, यहाँ से इसको हम कंट्रोल एक्स करके इसके जस्ट नीचे कर देते हैं, कंट्रोल बी। उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, मैंने एक और label को क्रिएट कर दिया। इसके जस्ट बाद यहाँ से label मैंने क्रिएट कर दिया और यहाँ से मैंने इसको क्लोज कर दिया। और इसका जो क्लोजिंग है ये पहले से ही है। और इसको हम क्या करते हैं, सेव करते हैं। सेव करने के बाद जैसे ही मैंने अपने पेज को रिफ्रेश किया, अब अगर मैं इस पासवर्ड पर क्लिक करूं तो भी मेरा कर्सर कहां पर जा रहा है, बॉक्स के अंदर जा रहा है। यूजर नेम पर क्लिक करती हूं तो इस वाले बॉक्स पर जा रहा है। तो इस प्रकार से जितने टाइम्स आपको कनेक्शन फॉर्म करना होता है उतनी बार आपको label का यूज करना पड़ता है। यानी एक सिंगल label की हेल्प से आप मल्टीपल यहाँ पर input को नहीं कर, नहीं कनेक्ट कर सकते हैं, इसलिए आपको बार बार क्या करना पड़ता है, label का यूज करना पड़ता है।
अब यहाँ पर label को तो मैंने सिंपल सा यूज किया और यहाँ पर label और input जो है इन दोनों को मैंने एक साथ यूज किया हुआ है, यानी एक दूसरे के अंदर है। लेकिन जो इसका सही सही तरीका होता है लिखने का, आगे चल करके जब हम label का यूज करेंगे और डिटेल में, तो वहां पर हम किसका यूज करते हैं, क्लासिकल अप्रोच का यूज करते हैं। अब ये क्लासिकल अप्रोच क्या होती है इसको हम सबसे पहले समझते हैं। यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर हमने क्या किया हुआ है, जो हमारा टेक्स्ट है और input Element है, इन दोनों के बीच में क्या हो रहा है, कनेक्शन फॉर्म करने के लिए हमने label का यूज किया हुआ है। लेकिन यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, label को हम क्या करते हैं, क्लासिकल अप्रोच की हेल्प से यूज करते हैं, जिसमें हम क्या करते हैं, label अलग लिखेंगे एंड जो हमारा input Element होता है उसको अलग लिखेंगे। बट दोनों के बीच में कनेक्शन फॉर्म करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, For attribute का यूज करेंगे एंड ID attribute का यूज करेंगे। आप देखते हैं कि For attribute क्या होते हैं, ID attribute क्या होते हैं हमारे। तो यहाँ पर हम दोनों को अलग-अलग लिखने के लिए और उनके बीच में आपस में कनेक्शन फॉर्म करने के लिए हम for attribute and ID attribute का यूज करते हैं। अब जो यहाँ पर For attribute होता है वो किसके लिए यूज होता है, जो हमारा For attribute होगा वो label के लिए यूज होगा, यानी कि जो हमारा फॉर वाला एट्रीब्यूट होगा ये किसके लिए यूज होगा, label के लिए इसको हम यूज करेंगे। तो यहाँ से हम लिख देते हैं label के लिए इसको हम यूज करेंगे। और जो हमारा ID attribute होगा इसका यूज हम किसके लिए करेंगे, input Element के लिए हम करेंगे। अब यहाँ पर जो ये फॉर एंड ID attribute है, जो भी इसकी वैल्यू होगी वही सेम वैल्यू हमारे ID attribute की होगी, तभी हमारा label और जो input Element है इन दोनों के बीच में कनेक्शन फॉर्म होगा। यानी कि इन दोनों की हेल्प से हम क्या करते हैं, इन दोनों को जोड़ते हैं, label और input को, नहीं तो सारे अलग-अलग हो जाएंगे। इसीलिए क्योंकि हमें क्लासिकल अप्रोच का यूज करना पड़ेगा, जो हमारा label होता है label के लिए हम क्लासिकल अप्रोच का यूज करते हैं, जिसके लिए हम दोनों चीजों को अलग-अलग लिखते हैं, label को अलग हम क्रिएट करते हैं और जो हमारा input Element होता है इसको हम अलग क्रिएट करते हैं। तो इस प्रकार से ये दोनों अलग-अलग हो जाते हैं, लेकिन आपस में कनेक्ट करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, फॉर का यूज करते हैं और ID attribute का यूज करते हैं। जो हमारा ID attribute होता है, ID attribute क्या होता है, किसी भी Element को अगर आप एक यूनिक नेम देना चाहते हैं तो उसके लिए हम ID attribute का यूज करते हैं और सेम नेम हम किसी अदर आईडी को यानी कि अदर Element को नहीं दे सकते हैं। जो आईडी होती है वो क्या नहीं होती है, वो हमेशा यूनिक होती है, सेम आईडी हम दूसरे Element को नहीं दे सकते हैं। जैसे मैंने इसकी आईडी नेम दे दी है तो अब किसी अदर Element की आईडी का आईडी की जो वैल्यू है वो आप नेम नहीं दे सकते हैं, कुछ अलग आपको देना होगा, क्योंकि जो हमारी आईडी होती है वो हमेशा हर एक Element की यूनिक होती है, यूनिक आईडी हम देते हैं।
इसको हम सीएसएस के अंदर और डिटेल में पढ़ रहे होंगे। जब हम किसी भी सीएसएस की स्टाइलिंग करते हैं, प्रॉपर्टी को उसकी हम क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं, तो वहाँ पर हम आईडी जो एट्रीब्यूट होता है वो सबसे ज़्यादा यूज होता है, क्योंकि हम अलग-अलग Element में अलग-अलग तरीके की प्रॉपर्टी को अप्लाई करना चाहते हैं, जिसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, ID attribute का यूज करना पड़ता है। तो यहाँ पर सिंपली से आपको इस, इतना ही समझना है कि इन दोनों के बीच में कनेक्शन फॉर्म करने के लिए हम ID attribute का यूज कर रहे हैं, और ये फॉर क्या करता है, इस ID attribute से कनेक्ट होता है। तो इस ये जो काम होता है For attribute का, ये इंटरनली होता है हमारे html के अंदर, जो कि हमें दिखाई नहीं देता है। तो इसको हम करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले मैं क्या करूंगी, यहाँ पर क्रिएट करने वाले हैं। तो क्रिएट करने के लिए मैंने इसको क्या कर दिया, यहाँ से पूरा डिलीट कर दिया। इसको डिलीट करने के बाद अब हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम label को क्रिएट करते हैं। यहाँ से मैंने एक label को क्रिएट किया। Label को क्रिएट करने के बाद सबसे पहले हमें क्या करना होता है, अभी मैं फॉर एंड ID attribute का यूज नहीं कर रही हूँ, सिंपल सा मैं यहाँ पर टाइप कर रही हूँ। टाइप करने के लिए मैंने यहाँ से क्या कर दिया, मान लीजिए मुझे इंटर योर यूजर नेम, ये मैंने क्या दे दिया, एक कैप्शन दे दिया यहाँ पर। उसके बाद मैंने क्या कर दिया, इसको सेव कर दिया और मैंने क्या क्रिएट कर लिया, अलग से मैंने input Element को क्रिएट कर लिया। तो input Element के अंदर मुझे क्या चाहिए, input Element के अंदर सबसे पहले हम टाइप को यूज करते हैं, किस टाइप की वैल्यू हमें चाहिए। मैंने यहाँ से टेक्स्ट दे दिया तो टेक्स्ट वैल्यू मुझे चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट हमें क्या चाहिए, प्लेस होल्डर। प्लेस होल्डर मैंने यहाँ पर एक कैप्शन दे दिया, प्लेस होल्डर में enter user name, enter user name मैंने यहाँ से दे दिया। और इसके बाद मैंने इसको क्या कर दिया, सेव कर दिया। अब सेव करने के बाद अब हम पेज को क्या करने वाले हैं, रिफ्रेश करने वाले हैं। जैसे ही मैंने पेज को रिफ्रेश किया, अगर मैं इस टेक्स्ट पर क्लिक कर रही हूँ तो कुछ भी काम नहीं हो रहा है, जैसे पहले नहीं हो रहा था सेम वैसे ही। लेकिन बॉक्स के अंदर क्लिक करते ही हमारा कर्सर क्या करने लगता है, यहाँ पर ब्लिंक करने लगता है। लेकिन मैं चाहती हूँ कि मेरा टेक्स्ट के ऊपर जैसे क्लिक करूँ वैसे ही हमारा कर्सर बॉक्स के अंदर क्या हो जाए, ब्लिंक करने लगे। तो इसके लिए हम किसका यूज करते हैं, अब इन दोनों Element को आपस, आपस में क्या करना है, हमें कनेक्ट करना है। तो कनेक्ट करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, सेम जो वैल्यू होगी For Element का यूज करते हैं और किसका यूज करते हैं, ID Element का यूज करते हैं। तो यहाँ से सॉरी For attribute होता है और ID attribute होता है, इन दोनों का हम यूज करते हैं। तो फॉर मैंने यहाँ से लिख दिया। अब फॉर की वैल्यू मैंने क्या दे दी, यहाँ से यूजर नेम, मैंने यहाँ से यूजर नेम दे दी। अब सेम वैल्यू जो हमारे label में फॉर की वैल्यू होगी, सेम वैल्यू हमारी किसकी होगी, आईडी की होगी, या फिर जो आप आईडी की वैल्यू रख रहे हैं वही वैल्यू आपके For attribute की होनी चाहिए। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ से प्लेस होल्डर के पहले या फिर आप बाद में कहीं पर भी रख सकते हैं, ID attribute को मैंने यूज किया। अब आईडी का भी नेम हम सेम रखेंगे, क्या, यूजर नेम।
तो मैंने इसका भी नेम क्या रख दिया, सेम रख दिया जो हमारे For Element का था, For attribute का था, Element नहीं है एट्रीब्यूट है हमारे। अब जैसे मैंने सेव किया इसको, उसके बाद हम क्या करते हैं, अपने पेज को रिफ्रेश करते हैं। तो अब जैसे ही मैं इसके ऊपर अपने टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर रही हूँ, वैसे आप देख सकते हैं जो हमारा कर्सर है वो कहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है, कहाँ पर शो हो रहा है, बॉक्स के अंदर शो हो रहा है। इसके अंदर क्लिक करूंगी तब तो होगा ही, लेकिन जैसे मैं इस पर क्लिक करती हूँ यहाँ पर इंटर योर यूजर नेम पर, वैसे ही हमारा कर्सर यहाँ बॉक्स के अंदर क्या हो रहा है, डिस्प्ले हो रहा है। इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं और भी क्रिएट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जब भी हमें क्या करना होता है, यहाँ पर label का यूज करना होता है, तब हम क्या करते हैं, यहाँ से इस Element का यूज करते हैं। अगर मैं यहाँ पर और डिटेल में आपको बताऊं, इस प्रकार से हम पासवर्ड के लिए भी क्रिएट कर सकते हैं। जितने टाइम्स आपको label का यूज करना पड़ेगा, यानी कि जितने input आप लेना चाहेंगे, हर किसी के लिए आपको अलग-अलग label का यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ से मुझे पासवर्ड के लिए चाहिए, तो यहाँ से मैंने लाइन ब्रेक कर दिया सबसे पहले। उसके बाद मैंने क्या कर लिया, एक और label क्रिएट कर लिया। तो मैंने यहाँ से एक और label क्रिएट कर लिया और इसको क्लोज किया। अब इस label के अंदर मुझे क्या वैल्यू चाहिए, जो वैल्यू चाहिए, सबसे पहले इसको डिफाइन करने से पहले label को हम अपने input Element को क्रिएट कर लेंगे, ताकि हमें पता चल जाएगा कि एक्चुअल में हम क्या करने वाले हैं। तो यहाँ से मुझे जो टाइप यूज़ करना है, मैंने टाइप यूज़ किया और मुझे क्या चाहिए, पासवर्ड, मुझे पासवर्ड input लेना है। उसके बाद इसकी आईडी मैंने क्या दे दी, आईडी मैंने सेम ऐसे ही दे दी, पासवर्ड मैंने यहाँ से दे दिया, इसकी आईडी भी पासवर्ड आप सेम रख सकते हैं, टाइप और आईडी जो भी है, लेकिन जो हमारी आईडी होगी इस सेम हमारा For attribute की वैल्यू होगी। उसके बाद मैंने यहाँ से क्या यूज कर लिया, प्लेस होल्डर, मैंने यहाँ से प्लेस होल्डर का यूज किया। प्लेस होल्डर में मैंने क्या दे दिया, यहाँ से इंटर पासवर्ड, इंटर पासवर्ड मैंने इतना काम कर दिया। उसके बाद अब मुझे क्या करना है, इसको हम सेव करते हैं। सेव किया। अब label भी हमें क्रिएट करना होगा, तो label के अंदर मुझे क्या करना है, पासवर्ड को input लेना है। तो सबसे पहले हम फॉर यहाँ पर लेते हैं, For attribute को यूज करते हैं और इसकी वैल्यू सेम होगी जो हमारे आईडी की है। तो यहाँ से पासवर्ड थी तो पासवर्ड ही मैंने सेम ले लिया। उसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ से जो भी टेक्स्ट आप डिस्प्ले कराना चाहते हैं वो आप देंगे। तो मैंने यहाँ से दे दिया इंटर योर पासवर्ड, मैंने ये वैल्यू दे दी और यहाँ से मैंने कॉलन यूज कर लिया। अब सेव करते हैं। सेव करने के बाद जैसे ही मैंने पेज को रिफ्रेश किया तो नेक्स्ट लाइन में हमारा क्या आ गया, enter your password, first line में इंटर योर यूजर नेम। ये दो चीजें हमें शो हो रही हैं। अब जैसे ही मैं इंटर योर यूजर नेम पर क्लिक करती हूँ इस टेक्स्ट पर, वैसे ही हमारा जो कर्सर है बॉक्स के अंदर ब्लिंक कर रहा है। उसके बाद जैसे ही मैं इंटर योर पासवर्ड पर क्लिक करती हूँ, वैसे ही हमारा जो कर्सर है वो कहाँ पर, इस वाले इंटर पासवर्ड वाले बॉक्स पे क्लिक कर रहा है। तो यहाँ से आप डेटा को क्या कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। मैंने यहाँ से शिवांगी दे दिया और इसमें हम मैंने कुछ पासवर्ड सेट कर दिए। तो इस प्रकार से जो हमारा label होता है वो वर्क करता है और जिसके अंदर दो मोस्ट इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट यूज होते हैं। जो हमारा फर्स्ट होता है For attribute, सेकेंड होता है हमारा ID attribute. जो हमारा For attribute होता है वो किसके लिए यूज किया जाता है, ये हमेशा आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ से मैं आपको बताती हूँ, जो हमारा For attribute होता है ये हमेशा किसके लिए यूज होता है, ये label के लिए यूज होता है। और जो हमारा ID attribute होता है ये किसके लिए यूज होता है, ये input वाले Element के लिए यूज होता है। और इसका यूज हम किस लिए करते हैं, आईडी का यूज हम किसी भी Element को एक यूनिक नेम देने के लिए करते हैं। उसके बाद जो हमारा For attribute होता है ये कनेक्शन फॉर्म करता है हमारे label एंड input को क्या करने के लिए, आपस में कनेक्ट करने के लिए। तो ये सेम काम होता है। हमेशा एक पॉइंट आपको ध्यान रखना है, जो वैल्यू हमारे आईडी की होगी सेम वैल्यू हमें किसकी रखनी है, अपने फॉर वाले एट्रीब्यूट की रखनी है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, जहां से हमने डिटेल में समझा। इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, मल्टीपल label को क्रिएट कर सकते हैं। जितने भी मैंने आपको input Element बताए थे कि जैसे हमारा टेक्स्ट हो गया, पासवर्ड हो गया, डेट हो गई, या फिर और भी सारे थे हमारे, उन सभी के ऊपर आपको क्या करना है, इस label को अप्लाई करना है और input Element को अप्लाई करके वहां पर देखना है। और सबके लिए अलग-अलग आपको label क्रिएट करना होगा अलग-अलग input Element के लिए। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। आई होप दोस्तों अगर आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के पास शेयर करना।